तो गाइज अभी हम जहां पर बैठे हैं अभी दिखा तो सकता नहीं मैं क्योंकि अभी यहां पर बारिश हो रही है अननात खाड़ा के नामते और आपको पिछे का सीन देखाता हूं अभी जैसे की पिछे का भी सीन देखेंगे यह अभी यहां बैठो है हमें कम से कम एक है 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 हो गाइज वेलकॉम बैक तो मैं नियु व्लोग और कैसे हैं आप सब आई हॉप यह ओल गुट और आज की मेरी सेकंड व्लोग होगी इस यू में भी बिकोज मेरे को इस यू में व्लोग ना प्रोपर से आता नहीं है और इस इक में भी रहा हूं मानता हूं कि मेरी कि यह थोड़ी सी ऐसी थी तो मज़ए यहां आज मार्केट जारा हूं जैसके बखसर में रहने वाला हो तो मैं और अज में आपनी जो लाच वडोग में जिए थी में उन्हें के साथ चाहूं और मैं मानता हूं कि मैंने उनको इंट्रोपर नहीं करवाया था क्यूंकि उनक तो मिलते हैं आगे के व्लोग में और दिदी के घर जाओंगा उनका फेला है मेरे तो उनके घर जाएंगे उनको करते हैं फिर आगे के व्लोग करते हैं है ओके तो हेलो गाइज वेलकम बैक टो मैं चैनल और जैसे कि आज मैंने बता रहा था कि आज बाहर जाएंगे और अब ही मैं जैसे कि एक यहां पर मंदीर है श्री अननाथ खाड़ा के नाम ते और आपको पिछे का सीन दिखाता हूं अब जैसे कि पिछे का भी सीन कि आज देखे सकते हैं कि कितने सारा बाड यहां पर हुआ है और जैसे कि आप जाए निचे तक पानी आ गया था और अभी देख रहें थोड़ा से लेवल कम हुआ है और यहां पर लगा के रखेंगे और अभी बीच में लेकर निजा सकते हैं बंद किया हुए रास्ता अब थोड़ा और जूम करेंगे देख सकते हैं कि बच्चे पानी में खेल रहें आपि अगर दिखरे होने तो प्रोपर अब इस इतना है और यह बटक बटक भी सब घूम रहे हैं तक रोगारा अब फटक होकरा गोम रहे आब पानी में सोग राएज अब बारिश वहारी है अब यहां बैठो हुए हमें कम से कम एक घंटा होगी और आपको सीन भी दिखा सकता हूं पीछे का अगर वीडियो में परोपर आई है तो अभी जैसे की कुछ टाइम पहले यहां पे काफी भ्यंकर बारिश होए थी उसके कारण जैसे की गंगा नदी पकसर में और जैसे की का जैसे काफी पानी बढ़ गया तो जहां मैं बैठा हूं यहां यह तक पानी भरा प्रणी पहले का टाइम पर और ठीक ठाक है और थोड़ी दिर में निकलेंगे यह देटका बैठी है तो हम तो गाइस हम थोड़ी देर निकलेंगे फिर आगे के व्लोग हम सटाट करते हैं अ नाम मन्दिर को यही नात्र मंधिर के नाम से इसको जाना जाता है तो और मतको बंते Dodman तो आपके देखो फोड़ा से मौल भी ठीक ठा किया यहां पर बारिश का मौल होने कारण भी अब यसी बता है कि मैंने बारिश हो दिया तो देखिए अभी बारिश होने के बाद फिर डक्स वापस आगे बाहर कि पैनने के लिए तो चलते हैं फिर आगे क्या करना है तो वाइस अभी हम बक्सर के गलियां में घूम रहे हैं जैसी मैंने कैमरा उनके लिए वैसे ही आगे भग गई तो यहां पर देखो कि एक साथ कितना कितना ग्रीन और एक साथ ही दिवार है और बस बढ़िया चली जा रहे हैं देखते हैं यह देखो कि अब सुर की पुरी गैंग है जहां पर तो चलते हैं तो चलते हैं अब एक डाबे में आया है बैठें अभी जस्ट और अभी हमने डोसा किया एक चार्ट कर वाया है और देखतें भी कितना टाइम लगता है कि माने में तो कि खाएंगे पर निकलेंगे कब से बहुत ठक ग करें जाब भी अधस्या कि अपter कि पहुंच गया तो बाने के बाद जैसे हैं लोग निकले अगे के व्याट करने के लिए तो बारेष की कि भी आकठेंगे लोग नहीं बता पाई उस फिर मेर्ट निकलना पड़ा और हमें भी का लेट और बी पार गए तो इसलिए हम सीधा सीधा आगे ते घर पे और जो अभी यह जो बना रहा हूं यह मैं नेक्स टेप बना रहा हूं इसी व्लोग में अटेच करने के लिए तो वाइस आज की वीडियो इतनी थी अब लोग अपना ख्याल रखिये और सब्सक्राइब चुरूर कर दीचेगा और जिसी कि दो दिन बाद अभी रक्षा बंदन आ रहा है तो रक्षा बंदन की ब्लोग में नहीं बना पाऊंगा तो में यह व्लोग रक्षा बंदन वाले दीन ही अपलोड करू हूँ हूँ तो म बंदन